नमस्कार, आज मैं आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताऊंगा जो हमारे आसपास मिलता है, लेकिन हमको उसकी जानकारी नहीं है, उसकी पहचान नहीं है, इसलिए हम उसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। इस चैनल पर इसके पूर्व कई सागों के बारे में जानकारी दी गई है, जैसे कि Amaranthus viridis भाजी साग, Boerhhavia diffusa Khapra Sag, Antidesma diandrum माठा साग और Centella asiatica Beng Sag. आज जिसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे वो है Hygrophila auriculata, जिसे कोयला साग या गोकुल कांटा के नाम से जाना जाता है। अपने परिवेश में खरपतवार के रूप में जो पौधे उगते हैं, जो बहुत अति पौष्टिक हैं, स्वादिष्ट हैं और इनमें औषधीय गुण भी हैं, हम इनका उपयोग इसलिए नहीं कर पाते हैं क्योंकि इनकी जानकारी हमें नहीं है। इन्हें हम खरपतवार समझ करके अपने लॉन से, अपने अगल-बगल की ज़मीन से हटवा देते हैं, जबकि इनका भोज्य पदार्थ के रूप में इन्हें हम अति पौष्टिक और स्वादिष्ट मानते हुए भी उपयोग कर सकते हैं। तो ऐसे पौधे के बारे में अगर आपको जानने की रुचि है, आप इसका प्रचार प्रसार करना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आइए आज हम आपको बताते हैं Hygrophila auriculata के बारे में। यह कोयला साग के नाम से झारखंड में जाना जाता है। इसे बताने के पूर्व यह आवश्यक है कि हम इसके गुणों को जानें, तभी हम इसका उपयोग कर पाएंगे। इस वीडियो में हम यह बताएंगे कि यह कहाँ मिलता है, देखने में कैसा लगता है, इसे हम कैसे पहचानेंगे, इसके औषधीय गुण क्या हैं, इसके पोषक तत्व क्या हैं और इसे हम कैसे खाने में प्रयोग कर सकते हैं। तो इस साग का बॉटेनिकल नेम है Hygrophila auriculata. यह पौधा एकेंथेसी फैमिली का सदस्य है। हिंदी में इसका नाम TALMAKHANA या कोकिल आंख के रूप में जाना जाता है। यह तालाबों में मिलता है, इसलिए TALMAKHANA बोलते हैं। कोकिल आंख, कोयले की आंख, इसका हिंदी अर्थ होता है।
क्योंकि इसका पुष्प कोयल की आंख की तरह होता है, इसलिए इसे कोकिल आंख बोलते हैं। झारखंड में इसे कोयला साग के नाम से भी जाना जाता है। उड़ीसा में कोयलिखिया, बंगाली में शुलामर्दन, कन्नड़ में गोकंटका और तमिल में निर्मूली के रूप में इसे जाना जाता है। अलग-अलग राज्यों में या अलग-अलग क्षेत्रों में एक ही राज्य के इसे अलग-अलग नामों से स्थानीय लोग जानते हैं। कहाँ मिलता है और इसे कैसे पहचानेंगे? तो यह साग मुख्यतः पानी के किनारे मिलता है, जहाँ पर सीजनल पूल्स हैं या पानी जम जाता है, उसके किनारे में यह स्वतः उगता है और बहुत ही स्टाउट और पूरे वर्ष उगने वाला पौधा है, जिसके विभिन्न पार्ट्स को उपयोग में लाया जाता है। इसे कैसे पहचानेंगे, यह जानने के लिए आपको यह मालूम होना चाहिए कि इसका स्टेम कैसा होता है। इसका स्टेम सीधा कड़ा होता है, इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं होती है और इसके नोट्स पर जहां से पत्तियां निकलती हैं स्टेम फूला हुआ होता है। इसकी पत्तियां भाले के आकार की होती हैं, जिनमें डंठल नहीं होती है। 10 से 15 सेंटीमीटर लंबी रोएदार होती हैं और नोट्स पर यह छह पत्तियों के होर्ल में, ग्रुप में, चक्र में निकलता है और इसमें चार सेंटीमीटर लंबे स्पाइन भी इसकी पत्तियों के एक्सिल से निकलते हैं, जो इसकी प्रमुख पहचान है। इसके कारण इसे आप आसानी से पहचान सकते हैं। इसके फूल चार पेयर्स निकलते हैं नोड पर, जो कि पर्पल या बैंगनी कलर के होते हैं। इनकी पंखुड़ियां ऊपर से टू लिप्ड और नीचे से थ्री लोब्ड होती हैं और इनके फ्लावर्स जो हैं वो अपोजिट, तने पर अपोजिट रूप में खिलते हैं। फ्रूट कैप्सूल होते हैं, आठ मिलीमीटर लंबे होते हैं और पॉइंटेड होते हैं। इसके बीज जो हैं वह मिनरल्स का खजाना है। विशेष रूप से पोटेशियम इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में मिलता है, जिसके कारण यह बहुत ही औषधीय गुणों से युक्त होते हैं। इस सीजन में मिलते हैं और कैसे इनका उपयोग किया जाता है? अक्टूबर से फरवरी तक। ऐसे तो पौधा पूरे साल मिलता है स्टैग्नेंट वाटर या तालाबों के किनारे की ज़मीन में, पानी में, लेकिन अक्टूबर से फरवरी तक इसकी कोमल पत्तियों को वेजिटेबल के रूप में खाया जाता है।
इसकी कोमल पत्तियों को तोड़ा जाता है और उसको चॉप करके, टुकड़ों में काट करके और फिर पका करके खाते हैं। अब खाने के का तरीका क्या है, तो इसकी कोमल पत्तियों को तोड़ करके, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, चॉप किया जाता है और इसको पकाया जाता है। साधारणतया इसको अन्य सागों के साथ में, मटर के साथ में लोग पकाते हैं। विभिन्न प्रकार की दालों में भी डाल करके इसको लोग बड़े चाव से चावल के साथ खाते हैं। कई स्थानों पर, कई राज्यों में और कई देशों में इसकी राख को वेजिटेबल साल्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब इसके पोषक तत्व कौन-कौन से हैं, यदि हम देखें तो इसमें Protein 8% होती है, क्रूड Fiber 4.53%, carbohydrate 64.83%, fat and oil 3% और पर्याप्त मात्रा में यह पौधा हमें ऊर्जा प्रदान करता है। अगर हम इसके खनिज तत्वों को देखें तो यह खनिज तत्वों से बहुत अधिक रिच है। पोटेशियम इसमें 158.83 मिलीग्राम पर किलोग्राम साग में पाया जाता है। कैल्शियम 161.28 जो कि बहुत अधिक मात्रा है और बहुत ही कम ऐसे भोज्य पदार्थ हैं जिसमें इतनी मात्रा में पोटेशियम और कैल्शियम उपलब्ध होता है। इसके अतिरिक्त इसमें sodium, iron, phosphorus, magnesium, manganese, copper, zinc ये पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है, जो इसे स्वास्थ्यवर्धक बनाता है। अब अगर हम इसके औषधीय गुणों को देखें तो इस पौधे में बहुत से ऐसे कंस्टिट्यूएंट्स या तत्व पाए जाते हैं जो इसे औषधि का खजाना बनाते हैं, जैसे कि phytosterols, fatty acids, minerals, polyphenols, proanthocyanins, mucilage, alkaloids, enzymes, amino acids, carbohydrates, hydrocarbons, flavonoids, terpenoids, vitamins और ग्लाइकोसाइड्स। ये सभी तत्व जो है इसे न केवल पोषक बनाते हैं बल्कि इसे औषधि बनाते हैं। फार्माकोलॉजिकल रूप से यह प्रमाणित है कि इसके सारे तत्व बहुत सी बीमारियों में, बहुत सी बीमारियों में बहुत ही कारगर इलाज के रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं। अब जैसे कि इसकी पत्तियाँ हैं, इसकी पत्तियाँ हैं, जड़ें हैं, बीज हैं, सभी उपयोग में आते हैं। पत्तियाँ मीठी होती हैं और शक्तिवर्धक होती हैं। यह एफ्रोडिसियक या काम भावना को बढ़ाने वाली नींद को बढ़ाने वाला, डायरिया के ट्रीटमेंट में, मूत्राशय की पथरी में, यूरिनरी डिस्चार्जेज में, सूजन में, आंख की बीमारी में, जलोदर में, अनीमिया या खून की कमी में और पेट की बीमारियों में स-, इन सभी में यह लाभदायक होता है। इसकी पत्तियां जो हैं वो मूत्रवर्धक होती हैं, डाईयूरेटिक, और इसे जोड़ों के दर्द में भी काफ़ी कारगर माना गया है। शरीर की ऐंठन में और रक्तचाप की कमी, अ, करने में भी यह काफ़ी प्रभावी सिद्ध होती है। इसका तेल जो होता है वह एंटीबैक्टीरियल है या जीवाणुरोधी है। इस प्रकार पत्तियां बहुत सी बीमारियों में, अ, प्रयोग की जाती हैं और इनका सेवन करने से, अ, ये न केवल शक्ति बढ़ाती है बल्कि बीमारियों को भी दूर करती हैं। अब अगर हम इसके बीजों पर आए तो बीजों में वो सारे तत्व पाए जाते हैं जो पौधे में या पौधे के अन्य, अ, म, अंगों में मिलते हैं। इसके बीज भी एफ्रोडिसियक हैं, काम भावना को बढ़ाने वाले और, अ, अ, शक्ति प्रदान करने वाले हैं। हीमोग्लोबिन की कमी में, चिड़चिड़ापन दूर करने में, गोनोरिया या सुजाक में, वीर्यपात को रोकने में, ज्वर में इसका प्रयोग किया जाता है। इसके बीजों को पीस करके पेस्ट के रूप में बटर मिल्क के साथ डायरिया में, अ, दिया जाता है, जो काफ़ी प्रभावी माना जाता है। अक्सीरुल इमराज जो ल्यूकोरिया में यूज़ किया जाता है, उसमें TALMAKHANA के सीड जो होते हैं वह एक इंग्रेडिएंट के रूप में यूज़ किए जाते हैं। अब अगर इसकी जड़ों को हम देखें तो जड़ों में भी काफ़ी तत्व पाए जाते हैं जो बीमारियों के इलाज में प्रयोग होते हैं। जड़ों के जूस को गठिया की बीमारी में, गोनोरिया या सुजाक में और लीवर संबंधी बीमारियों में कारगर माना गया है। इसकी राख को जलोदर में आदिवासी लोग यूज करते आए हैं। पेशाब में जलन होने पर, बार-बार पेशाब करने की इच्छा होने पर इसकी जड़ों का जूस काफ़ी प्रभावी सिद्ध हो-, होता है। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो Hygrophila auriculata यह पौधा मेल genital system के लिए बहुत अधिक बेनिफिशियल माना जाता है। पुरुष के प्रजनन प्रणाली की जो बीमारियां हैं, सेक्सुअल डिसएबिलिटी है, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन है, इरेक्टाइल फेलियर है, इसमें यह पौधा बहुत ही कारगर माना जाता है। और सबसे ज़्यादा प्रभावी इसे माना गया है किडनी में अगर स्टोन होते हैं उनको दूर करने में।
यूरिनरी ब्लैडर के स्टोन में भी इसको यूज़ किया जाता है, लेकिन Kidney stone में के लिए ये बहुत ही प्रभावी औषधि के रूप में माना जाता है। और बहुत सी होम्योपैथिक और आयुर्वेदिक दवाएं जो बाजार में उपलब्ध हैं उसके ग्रेडियंट के रूप में आप इसे पाएंगे। इस प्रकार यह पौधा औषधि के रूप में बहुत अधिक उपयोगी है। तो आज इस पौधे के बारे में जो हमारे परिवेश में मिलता है और हम इसको नहीं जानते हैं, अगर हम इसका सेवन करें तो न केवल मुफ्त में मिलने वाले इस पौधे के पोषक तत्वों का लाभ हम उठा पाएंगे, बल्कि इसके स्वाद से और इसके औषधि गुणों से भी हम लाभान्वित हो सकते हैं। ऐसे पौधे के सेवन से हमें एडिशनल न्यूट्रिशन भी मिलेगा और ये हमारे समाज को न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी प्रदान करने में भी बहुत ही प्रभावी सिद्ध होंगे। तो आइए हम प्रकृति के रूप, वरदान के रूप में प्राप्त इस पौधे का उपयोग करें और इसकी जानकारी का प्रचार प्रसार करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।